सहारा इंडिया परिवार के फाउंडर सुब्रत रॉय का बीती रात 75 साल की उम्र में निधन हो गया उन्होंने मुंबई के कोकिला बेन धीरुपाई अंबानी अस्पताल में आखिरी सांस ली वो लंबे समय से बीमार चल रहे थे कंपनी ने बयान जारी कर कहा सहारा समू के प्रमुप सुब्रत रॉय की कार्डियोरेस से जान चली गई उन्होंने साठी दस बचे आखिरी सांस ली बुधवार को उनका पैर्थिव शरीर लकनो लाया जाएगा अब उनके निधन के बाद उनकी पत्नी और उनके बच्चों की चर्चा तेज हो गई बदा देगी बहुत कम लोगों को मालूम है कि सहारा श्री सुब्रत रॉय की पत्नी स्वपना रॉय और बेटे शुशान्तो रॉय ने भारत की नागरिक्ता को छोड़ कर बॉलकन देश मैसेडोनिया की नागरिक्ता ले ली है उन्होंने ये नागरिक्ता भारतिय कानून से भचने के लिए ली थी सहारा श्री के खिलाफ निवेशकों का पैसा ना लाटाने को लेकर कई मामले चल रहे थे ऐसे में उनके परिवार के सदस्यों ने दूसरे देश की नागरिक्ता लेकर खुद को भारतिय कानून से दूर करने की कोशिश की जानकारी के लिए बता दे कि मैसेडोनिया दक्षिनी पूर्वी यूरोप में इस्थित है ये एक नया देश है जो निवेश के लिए लोगों को नागरिक्ता प्रİदान करता है रिपोर्ट के अनुसार कोई भी नागरिक जो मैसेडोनिया की नागरिकता लेना चाता है उसे बस 4 लाग यूरो के निवेश करने की घूशना करनी होती है और 10 थाने लोगों को नौकरी देनी होती है ऐसा करनी से उसे मैसेडोनिया की नागरिकता आसानी से मिल सकती है इसके लावा जो विदेशी मैसेडोनिया के रियल एस्टेट में 40,000 यूरो से अधिक का निवेश करता है उसे एक साल तक रहने का अधिकार भी मिल जाता है मैसेडोनिया ऐसा देश है जो अपनी बिरोजगारी की दर को खत्म करने के लिए काम कर रहा है और इस तरह से नागरिकता बाटना भी उसका ही एक हिस्सा है मैसेडोनिया में बेरोजगारों की संक्या काफी अधिक है और इससे निजात पाने के लिए वो लगातार नागरिक्ता देता जा रहा है मीडर रिपूर्ट्स के नुसार सुबरत रॉय सहारा के मैसेडोनिया के साथ काफी अच्छे रिष्टे थे वे कई बार मैसडोनिया के राच के अधिती भी रह चुके हैं। उन्होंने मैसडोनिया में मदद टेरेसा की एक बड़ी प्रतिमा स्थापित करने की पेशकश की थी। इसके अलाबा उन्होंने एक कसीनो बनाने का भी प्रस्ताव रखा था। बदादें कि सुबत रॉय का ज से की थी बिहार के अररिया चिले के रहने वाले सुपरत रॉय ने स्कूटर पर नमकीन बेचने से अपने करियर की शुरुवात की थी इसके बाद तो वो कामियाबी की सीधियां चड़ते ही गए सीधर तौर पर स्कूटर से प्लेन तक का ये सफर आसान नहीं था लेकिन की नागरिकता त्याक कर मैसेडोनिया की नागरिकता ली है और वो सिर्फ निवेशकों का जो पैसा गुपचुप तरीके से गायब किया है सुपरत रॉय ने उससे बचने के लिए भारतिय कानून से खुद को दूर करने के लिए बहराल मामले पर हमारी नजर है और तमाम कहानियां उनका सफर और बड़ी अपडेट्स के लिए बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ